Hello friend, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Sarkari Babu में। फ्रेंड, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि ये जो वीडियो है फ्रेंड, ये चंडीगढ़ वाले जो कैंडिडेट परेशान हो रहे हैं वेटिंग को लेके, उनके लिए स्पेशल वीडियो है। इसमें सभी कैंडिडेट के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे चंडीगढ़ जोन से। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें, तभी आपके सारे डाउट क्लियर हो सकते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि वेटिंग वाले कैंडिडेट्स तैयार रहें और तैयार ही नहीं रहें बल्कि बल्क में तैयार हो जाएं, क्योंकि यहाँ से बल्क में सीट जो है वो खाली हैं। और कैटेगरी वाइज मैं आपको बताने वाला हूँ कितनी सीट भर चुकी हैं अब तक, कितनी नोटिफाइड वैकेंसी आई थी और कितनी सीटें जो हैं अब तक खाली हैं और कितनी भर चुकी हैं। Next Panel कब तक आ सकता है। Rrb Chandigarh वाले जो कैंडिडेट हैं उनके लिए ऑफिशियल अपडेट है। तो फ्रेंड, ये सारी अपडेट में अपडेट में आपको वीडियो में एक आरटीआई का रिप्लाई आया है जिसके माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं। तो जिस कैंडिडेट ने हमें ये आरटीआई रिप्लाई शेयर किया है, ये इतनी अच्छी वंडरफुल इन्फॉर्मेशन जो शेयर किया है हमारे साथ, उनके लिए हम धन्यवाद देते हैं हमारे यूट्यूब चैनल की तरफ से। उनको बहुत बहुत धन्यवाद कि इस तरह की बहुत ही अच्छी आरटीआई का रिप्लाई जो है वो हमें शेयर किया है। और कैंडिडेट जो परेशान हो रहे थे लगातार चंडीगढ़ जोन से कि क्या हो सकता है, कितनी वेटिंग है, कितनी किस किस की वेटिंग क्लियर होगी, तो आप लोग घबराइए मत, बिल्कुल सारे डाउट आपके यहाँ से क्लियर हो जाएंगे और बल्क में वेटिंग क्लियर होगी। मतलब बल्क में, बल्क में मतलब बल्क में वेटिंग क्लियर होगी। बहुत सारे कैंडिडेट जो वेटिंग के लिए परेशान हो रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं कि बल्क में यहाँ से वेटिंग क्लियर होगी। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें, जिससे आपको रेलवे भर्ती की पल पल की ऑफिशियल अपडेट मिलती रहे। तो फ्रेंड, यहाँ पे कैंडिडेट ने जो क्वेश्चन किया था वो ये था कि I want to know some data regarding RRC C N number zero दो ऑब्लिक, यानी मुझे कुछ डाटा चाहिए जो कि सी एन नंबर जीरो दो ऑब्लिक दो हज़ार अठारह ग्रुप डी वाले कैंडिडेट्स के लिए है। ये चंडीगढ़ की अपडेट है, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ ये चंडीगढ़ जोन के लिए कैंडिडेट्स के लिए अपडेट है। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन किया था, how many candidate are empanelled RRC C N number zero दो ऑब्लिक दो हज़ार अठारह category wise U R O B C S T S C C A ex serviceman और पी डब्ल्यू डी। यानी इन्होंने कैंडिडेट ने क्वेश्चन किया था कि अब तक कितने कैंडिडेट जो हैं इम्पैनल्ड हो चुके हैं, जिनको जिन्होंने ज्वाइनिंग कर ली है, जिन कैंडिडेट का सिलेक्शन हो गया है, कैटेगरी वाइज आप हमें डिटेल बताइए। तो ओबीसी के कितने कैंडिडेट हैं, जनरल के कितने कैंडिडेट हैं, एससी के कितने कैंडिडेट हैं, एसटी के कितने कैंडिडेट हैं। तो ये सारी अपडेट इन्होंने फर्स्ट क्वेश्चन में पूछी है। सेकंड क्वेश्चन था, how many seats are vacant after third DV round C N number zero दो ऑब्लिक दो हज़ार अठारह category wise U R O B C S T S C ex serviceman E C C A ex serviceman P W D, यानी सभी कैंडिडेट्स के लिए। दूसरा क्वेश्चन ये था इनका कि थर्ड डीवी होने के बाद में सी एन नंबर जीरो दो ऑब्लिक दो हज़ार अठारह के लिए कैटेगरी वाइज कितनी सीट खाली हैं, जैसे जनरल की कितनी सीट खाली है, ओबीसी की कितनी सीट खाली है, एससी की कितनी सीट खाली है, एसटी की कितनी सीट खाली है, सीसीए की कितनी सीट खाली है, ex serviceman और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से कितनी सीट्स यहाँ से खाली है। थर्ड क्वेश्चन था कि how many seats are vacant after second DV C R R C C N number zero दो ऑब्लिक दो हज़ार अठारह OBC candidate other than PWD ex serviceman C C A, यानी सेकेंड डीवी के बाद में ओबीसी की कितनी सीट्स खाली हैं सेकेंड डीवी हो जाने के बाद अदर देन। तो ये इन्होंने एक क्वेश्चन किया था। आफ्टर फोर्थ क्वेश्चन था कि after second DV selected candidate in OBC category other than PWD C N C C A ex serviceman, यानी ओबीसी की क्या ओबीसी की जो मेरिट थी वो कितनी गई थी uh, सभी अदर कैटेगरी से हटाकर सेकंड डीवी तक कितनी जो है यहाँ से ओबीसी के लिए मेरिट यहाँ से गई थी। फिफ्थ क्वेश्चन ये था कि I know, इनका ये एक पर्सनल क्वेश्चन है जिसमें इन्होंने अपनी रैंक के बारे में पूछा है कि ओबीसी में इनकी रैंक कितनी है, जिसको हिडन कर दिया गया। सिक्स क्वेश्चन था how many candidate non joining RRC C N number zero दो ऑब्लिक दो हज़ार अठारह, यहाँ पे दो हज़ार अठारह है, ये बाई मिस्टेक है। Category wise U R O B C S C S T C C A ex serviceman और पी डब्ल्यू डी, यानी कितने कैंडिडेट हैं जिन्होंने नॉन ज्वाइनिंग यानी जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है अभी तक आरआरसी में, कैटेगरी वाइज बताइए। तो छठा क्वेश्चन ये था। सेवेंथ क्वेश्चन ये था कि how many candidate are unfit medical and document verification after third DV C N number zero दो ऑब्लिक दो हज़ार अठारह, कैटेगरी वाइज बताइए, यानी कितनी सीट्स वैकेंट हुई हैं अब तक जो थर्ड डीवी आ चुका है उसमें कितने कैंडिडेट ऐसे हैं जिन जिनको रिजेक्ट किया गया है वो बताइए, जो कि डीवी में फेल हुए, मेडिकल में फेल हुए, प्लस आपका जो बायोमेट्रिक है उसमें फेल हुए, तो सारी डिटेल बताइए कैटेगरी वाइज के जनरल के कितने फेल हुए, ओबीसी के कितने गए फेल हुए थे, एससी के कितने हुए, एसटी के कितने हुए और सीसीए के कितने हुए, एक्स सर्विसमैन के कितने हुए, पीडब्ल्यूडी के कितने कैंडिडेट जो हैं वो रिजेक्टेड हो चुके हैं, तो उनके बारे में भी पूछा है। तो ये थे इनके सारे ही क्वेश्चन जो कि आरटीआई में पूछे गए थे। बहुत ही शानदार क्वेश्चन थे, जो जो तरीका होता है पूछने का वो एकदम सेम क्वेश्चन, अच्छे क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए। तो चलिए अब अब इनके जवाब बताते हैं कि इनके जवाब क्या आरआरबी ने, Rrb Chandigarh ने इन, इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स क्या दिए हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे कि मैंने इसके जवाब को खोल रखा है, जो कि ये दिए गए दिए गए हैं Rrb Chandigarh की तरफ से। डेट ऑफ फाइलिंग जो है आरटीआई की 6 जून 2021 है और उसका जो रिप्लाई आया वो 1 जुलाई 2021 को आया, तो बिल्कुल लेटेस्ट में अपडेट है। पहला क्वेश्चन ये था कि टोटल इम्पैनल्ड कैंडिडेट्स के बारे में पूछा गया था कैटेगरी वाइज, तो टोटल जो नोटिफाइड वैकेंसी थी वो 7,307 यहाँ से आई थी, जबकि इकतीस सौ you are candidate थे, ओबीसी के सत्रह सौ उनचास, एससी के एक हज़ार सत्ताईस और एसटी के पाँच सौ साठ, सीसीए के एक सौ तेईस, एक्स सर्विसमैन के दो सौ तीन, पीडब्ल्यूडी के एक सौ अट्ठाईस कैंडिडेट जो हैं अब तक जो हैं टिल डेट नाउ, यानी बिल्कुल लेटेस्ट में टिल डेट तक इम्पैनल्ड हो चुके हैं, यानी इन इतने कैंडिडेट्स को यहाँ पे इम्पैनल्ड कर दिया गया है, जो कि नोटिफाइड वैकेंसी सात हज़ार तीन सौ सात थी, वो भी जनरल के इकतीस सौ, ओबीसी के सत्रह सौ उनचास, एससी के एक हज़ार सत्ताईस, एसटी के पाँच सौ साठ, सीसीए के एक सौ तेईस, एक्स सर्विसमैन के दो सौ तीन, पीडब्ल्यूडी के 180 कैंडिडेट्स को यहाँ पे अब तक जो है इम्पेनल्ड कर दिया गया है till date under C number zero दो oblique R R C by R R C N R यानी नॉर्दर्न रेलवे की तरफ से ये इन इतने कैंडिडेट्स को यहाँ पे इम्पेनल्ड कर दिया गया है। सेकंड क्वेश्चन ये था कि total how many seats are vacant, यानी कितनी सीट्स वेकेंट थी कैटेगरी वाइज बताइए। तो सेकंड नंबर में 320 सीटें यहाँ से अभी खाली हैं, यूआर की एक सौ पचानवे हैं, ओबीसी की इकसठ हैं, एससी की चवालीस हैं, एसटी की बीस, बीस सीटें हैं और एंड एक सौ छब्बीस पीडब्ल्यूडी की पीडब्ल्यूडी सीट हैं unfilled as on date under C N number zero दो ऑब्लिक दो हज़ार अठारह, यानी अब तक, अब तक की डेट में जो जब तक जवाब दिया गया है अब तक की डेट में 320 सीटें खाली हैं, जिसमें एक सौ पचानवे जनरल की हैं, ओबीसी की इकसठ हैं, एससी की सात, एक, एक सौ, सॉरी, चवालीस हैं, एसटी की बीस हैं और पीडब्ल्यूडी की एक सौ छब्बीस सीट्स अभी यहाँ से खाली हैं। थर्ड क्वेश्चन इनका ये था कि ओबीसी की सीट्स के बारे में बताइए पीडब्ल्यूडी को छोड़कर। तो थर्ड क्वेश्चन में ये जवाब दिया है कि इकसठ सीट जो है वो ओबीसी की खाली है एक्सक्लूडिंग पीडब्ल्यूडी, यानी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी को छोड़ के इकसठ सीट जो है वो ओबीसी की खाली है। फोर्थ क्वेश्चन इनका पर्सनल था कि सॉरी फिफ्थ क्वेश्चन पर्सनल था। फोर्थ क्वेश्चन में था कि लास्ट कट ऑफ ओबीसी की पूछी थी इन्होंने, तो ये यहाँ पे ये दे रखी है seventy three point two seven one seven nine zero zero, ये ओबीसी की लास्ट कट ऑफ गई थी जो कि ओबीसी की ओबीसी कैटेगरी के लिए रखी गई थी। सिक्स क्वेश्चन में ये था, मैं आपको दिखा देता हूँ कि सिक्स क्वेश्चन। तो फ्रेंड सिक्स क्वेश्चन ये था कि कितने कैंडिडेट हैं जिन्होंने नॉन ज्वाइनिंग यानी जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया, इनका सिलेक्शन हो गया है बट उन्होंने ज्वाइन नहीं किया है। तो सिक्स क्वेश्चन के जवाब में इन्होंने आंसर दिया है कि the function of the RRC is to recommended name for names of suitable candidates through the concerned authority of the zonal railway who in the turn issue of the offer of appointment letter subjected to availability of vacancies and satisfying all eligibility criteria, hence such that such data not available in RRC NR office. यानी आरआरसी का जो एनआर ऑफिस में ऑफिस है वहाँ पे इस तरीके का कोई डाटा नहीं है। जो आरआरसी एनआर एक डाटा बना के भेज देती है कैंडिडेट का, जो कैंडिडेट सूटेबल होते हैं जॉब के लिए और वो सारे ही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, तो वो जोनल रेलवे को भेज देता है और जोनल रेलवे जो है वो आपका ऑफर ऑफ, ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट यानी ज्वाइनिंग लेटर जो है वो इशू करता है। तो इसका, इसका जितने कैंडिडेट नॉन ज्वाइनिंग है यानी जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है, ये डाटा आरआरसी एनआर के पास नहीं है बल्कि जोनल रेलवे के पास है। तो जोनल रेलवे ने अभी ये डाटा एनआर ऑफिस में नहीं भेजा है, आरआरसी चंडीगढ़ में ये डाटा जो है वो उन्होंने नहीं भेजा है।
सेवन क्वेश्चन इनका ये था कि कितने कैंडिडेट हैं जो कि रिजेक्टेड हुए हैं, ओवरऑल डीवी में फेल हुए, मेडिकल में फेल हुए, तो वो सारे कैंडिडेट बताइए। तो टोटल नंबर ऑफ सात सौ चौंसठ candidate cases are rejected due to biometric mismatch, document verification incomplete and medical unfitness. यानी सात सौ चौंसठ कैंडिडेट हैं जो कि बहुत ज़्यादा यहाँ से सीट वेकेंट है, यानी इन सीट्स पे आप मान के चलिए कोई भी कैंडिडेट्स नहीं है। इन सीट पर रिप्लेसमेंट पैनल यहाँ से आएगा अब की, जबकि अभी तो मेन पैनल, मेन जो नोटिफाइड वैकेंसी है उसी पर मेन पैनल की सीट खाली है। तो सात सौ चौंसठ तो यहाँ से खाली है, प्लस आपका और तीन सौ बीस के करीब ऊपर सीट खाली है। तो काफ़ी बल्क में सीट, जैसा मैंने आपको ऊपर बताया था कि बल्क में सीट खाली होंगी, तो एक हज़ार चौरासी सीट जो है वो यहाँ से खाली हैं। सात सौ चौंसठ सीटों के बारे में ये नहीं बताया गया है कि कितनी कैटेगरी वाइज किस किस कैटेगरी में कौन कौन सी सीट खाली है। सिर्फ इन्होंने एक डाटा दे दिया है एनालिसिस करके कि सात सौ चौंसठ सीट जो है वो यहाँ से biometric mismatch, document incomplete and medical unfit की वजह से जो है कैंसिल कर दी गई है। तो इस इन वाली जो सीटों पे है आपका रिप्लेसमेंट पैनल यहाँ से जारी होगा। तो जितने भी वेटिंग वाले कैंडिडेट इंतज़ार कर रहे हैं तो अच्छी खासी यहाँ से बल्क में वेटिंग जो है वो क्लियर होगी। आप मान के चलिए कि लास्ट कट ऑफ 73.1 थी, तो मान के चल मान के यहाँ से आप चल सकते हैं कि 72 तक मेरिट जो है वो यहाँ से वन पॉइंट मेरिट, पूरे वन पॉइंट की मेरिट जो है वो यहाँ से कम होगी अगर इन पैनल पे, इस इन सीटों पे पैनल आता है। तो अभी पैनल तो आएगा क्योंकि तीन सौ बीस सीटें तो मेन मेन की ही अभी खाली है, प्लस आपका रिप्लेसमेंट पैनल जो आएगा वो सात सौ चौंसठ सीटों पर रिप्लेसमेंट पैनल आना है। तो यहाँ से बल्क में सीट खाली है, तो जो कैंडिडेट इंतजार कर रहे हैं कि वेटिंग क्लियर होगी या नहीं होगी, तो जी हाँ फ्रेंड, वेटिंग यहाँ से हंड्रेड परसेंट श्योर है कि क्लियर होने के पूरे पूरे चांसेस है, क्योंकि बल्क में सीट खाली है। तो आप लोग वेटिंग वाले बिल्कुल भी घबराइए मत। और Next Panel की बात की जाए कि कब तक आ सकता है, तो Next Panel जो है कुछ कोविड केसेस चल रहे हैं जिसकी वजह से इसमें प्रॉब्लम हो रही है। तो कोविड केसेस जैसे ही कम होते हैं आपका जो मेन पैनल है वो जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इनको जो मेन पैनल की लिस्ट है वो काफ़ी लंबी है। तीन सौ बीस कैटेगरी, तीन सौ बीस सीटों पे पैनल निकालना है, तो उनके लिए काफ़ी कैंडिडेट्स को पैनल लिस्ट जारी करनी होगी। तो इसमें काफ़ी बड़ी लिस्ट है जो कि कैंडिडेट्स वहाँ पे पहुँचेंगे। तो आप लोग घबराइए मत, वेटिंग आपकी क्लियर ज़रूर होगी, बस थोड़ा सा कोविड केसेस कम हो जाएं तो जल्दी ही यहाँ से जो रिप्लेसमेंट पैनल है वो आ सकता है। अप्रोक्सीमेट अगर मान के चलें तो अगस्त के सेकंड वीक तक या जुलाई के लास्ट वीक तक आपका जो पैनल है वो यहाँ से जारी हो सकता है, एक्सपेक्टेड है, हम श्योर नहीं है क्योंकि इसके रिगार्डिंग में कोई ऑफिशियल डाटा नहीं है, तो हम पूरा कंफर्म नहीं कह सकते हैं। तो फ्रेंड ये थी अब तक की अपडेट जो कि चंडीगढ़ वाले जो कैंडिडेट परेशान हो रहे थे उनके लिए लेकर आए थे। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों का शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ।